Middle class life में ना ये सब होता ही रहता है। ये देखिए, जैसे आज ही को ये हालत देख लीजिए, WiFi जो है ये सुबह से ब्लिंक कर रहा है और चलने का नाम ही नहीं ले रहा है। अब समझ में नहीं आ रहा कि हो क्या रहा है ये सब। सुबह सुबह चल रहा था अच्छे से, लेकिन अभी कुछ टाइम के बाद से ये ऐसा ब्लिंक करना शुरू हो गया। हालांकि मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहता हूँ कि यहाँ से ना छिपकली बहुत बार इस तरफ में जंप करते हैं, ठीक इसके पीछे में, तो इसको तो हम लोग देखेंगे ही अभी, उससे पहले आपको थोड़ा वक्त दिखा देता हूँ। ये देखिए अभी साढ़े दस पार हो गया है और हमारा नाश्ता हो चुका है। वैसे इसका फिलहाल कुछ व्यवस्था करना पड़ेगा। वैसे एक मिनट, फोन में देखने से पता चलेगा।
हाँ। नहीं दिख रहा है।
अरे एक मिनट, दिखेगा क्यों नहीं दिखेगा, इस फोन के साथ ये कनेक्टेड है, तो इसमें हम लोग जरा सा देखते हैं।
नहीं मैं बोल रही हूँ इसको जब तक ठीक नहीं करेंगे तब तक कुछ तो काम नहीं हो पाएगा।
हाँ, क्योंकि ये ना हमारा बैकबोन है। ये जो आप अभी video देख रहे हो ये भी अपलोड तभी होगा जब ये ठीक होगा <laughs> वरना अपलोड कहाँ से करेंगे। क्योंकि एक एक video जो पाँच दस मिनट का भी अगर रहता है ना तो वो भी जीबी में रहता है हमारा। तो अगर जियो का वो फ़ोन वाला रिचार्ज अगर करेंगे तो मैक्सिमम कितना तीन जीबी पर डे देगा, तो उससे होगा ही नहीं हम लोगों का। क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है ना कि एक एक video ही चार साढ़े चार जीबी का रहता है। एक और video है ना जिसमें हमने टू हंड्रेड आर का रिव्यू किया है, जिन्होंने वो video नहीं देखा है तो वो इस लिंक पे क्लिक करके देख सकते हैं। वो जो video है शायद बारह मिनट के आसपास का है, वो छह जीबी के आसपास का video है। तो आप जरा सा सोचिए कि ये अगर खराब रहा तो हम लोग कैसे करके करेंगे video upload और कैसे टाइमली video सर्व कर पाएंगे आपको। तो इसका उपाय हम लोग इसमें से लगा सकते हैं। तो आप सीधे देखते हैं स्क्रीन को ही। वाह क्या गुब्बारा जैसा आता है, हैप्पी दिवाली लिखा है इसमें। आप सभी को भी हैप्पी दिवाली। हम्म, अब जरा सा देखूं, हाँ ये देखिए लिख दिया है साफ साफ, connectivity issues detected, diagnose Jio fibre to fix connectivity issues. ठीक है भाई, फिक्स नाउ। हम्म, देखते हैं क्या प्रॉब्लम है इसमें। अरे जियो फाइबर राउटर स्टेटस में भी ऐसे लगा दिया है मार्क, एक्सक्लेमेशन मार्क, और फिर इनसाइड होम कनेक्टिविटी इसमें भी सर्विस फॉल्ट डिटेक्टेड। अच्छा, Jio fibre connectivity might be interrupted, ensure the cables behind Jio fibre router are firmly connected. ये चीज़ तो यहाँ लिखा है। अच्छा ये इसमें कहीं कुछ आता है क्या? नहीं, इसमें क्लिक करने से भी कुछ नहीं आता है। तो इसमें तो भाई साफ-साफ लिख दिया कि आप जरा सा अपना कनेक्टिविटी देख लीजिए। तो कनेक्टिविटी देखते हैं। इधर का वायर तो बिल्कुल ठीक है। अच्छा, जिन्होंने कनेक्शन किया था ना उन्होंने ये चीज़ बोला था कि वायर जैसे मुड़े नहीं कहीं से भी। तो मैं ज़रा सा देखता हूँ, वायर इधर से तो कहीं से भी नहीं मुड़ा है, इस तरफ में भी तो नहीं मुड़ा है, हम्म, इधर भी तो नहीं हुआ है, इधर मुड़ा तो कहीं से भी नहीं है, तो इसका मतलब है कि हमारे इधर ही कुछ ना कुछ फॉल्ट है।
इधर मैं यूट्यूब में एक तो किसी का देख रही हूँ video हाँ।
हाँ हाँ।
तो उसमें बोल रहा है कि रेड लाइट ब्लिंक कर रहा था तो वो फिर पहले तो वो जो पीछे में प्लग लगा है ना उसको लगा के एक बार खोल के लगा के देखना है।
हाँ। हाँ हाँ।
अगर ठीक है हुआ तो ठीक है और नहीं तो कंप्लेन दर्ज करना होगा।
अच्छा। हाँ। अच्छा, हाँ वो तो उसका ऑप्शन उसमें भी दे ही रहा है रेज कंप्लेन का।
उसका हेल्पलाइन नंबर है। तो कंप्लेन करने से फिर उसका आदमी आके ठीक करेगा।
अच्छा कोई बात नहीं, हम लोग पहले तो देख लेते हैं।
पहले इसको हाँ।
इसको ज़रा सा उतारो। इसमें मुझे नहीं लगता कि कनेक्टिविटी में कोई प्रॉब्लम है।
हमको भी क्या कि कुछ तो हम लोग किए नहीं है ना।
हो गया?
हाँ।
ये थोड़ा खसका हुआ जैसा दिखा। नहीं नहीं ठीक है।
नहीं नहीं ठीक है पूरा।
अच्छा ठीक है, रुक जाओ। ये देखिए रेड लाइट तो अभी जल रहा है,
इसको थोड़ा टाइम लगता है वैसे।
थोड़ा सा टाइम लगता है। हाँ ये रेड लाइट ना अभी कुछ ही टाइम के बाद ब्लिंक करता है, फिर ग्रीन होता है।
फिर ग्रीन होता है।
अभी ब्लिंक कर रहा है तो और ग्रीन हो ही नहीं रहा है। देखते हैं खैर क्या होता है क्या नहीं। अगर ये रेड लाइट अभी तो खैर ब्लिंक भी नहीं किया है, लेकिन ब्लिंक करने के बाद भी अगर ग्रीन नहीं हुआ तो फिर और उपाय नहीं है, फिर तो मिस्त्री को आज के आज बुलाना पड़ेगा। मिस्त्री मतलब वही जो इनके सर्विस प्रोवाइडर्स रहते हैं, उन्हीं को ही कंप्लेन रेज करने का ऑप्शन भी इसी में ही है। तो कंप्लेन रेज करेंगे, वो लोग आके अपना देख के अब जाएंगे, क्योंकि ये तो ऐसा भी नहीं कि इसको छोड़ दूंगा ठीक है बाद में जब समय होगा तब हम लोग इसको ठीक करेंगे, ये भी नहीं होगा। इसमें पता है मुझे सबसे ज़्यादा दिक्कत इस चीज़ का लगता है कि इसमें समय बहुत जाता है, बहुत समय देना पड़ता है। जब तक वो सर्विस प्रोवाइडर वाले आते हैं वो फिर इसको देखते रहेंगे, तब तक आप भी बैठे रहो उनके साथ साथ, देखते रहो क्या कर रहे हैं क्या नहीं। लेकिन अब क्या किया जा सकता है, अब ये सब चीज़ अगर ख़राब होगा तो इसको तो ठीक कराना पड़ेगा। ये चीज़ और हमारा वाटर प्यूरिफायर, ये दो चीज़ ऐसा है ना जो एकदम एसेंशियल है, मतलब जिस दिन ख़राब होगा उसी दिन ही सही होना चाहिए, ऐसा है। हाँ, ये तो ब्लिंक करने लग गया है, अब देखते हैं क्या होता है। अगर ग्रीन हो गया तब तो भाई अपना काम बन गया। और
और जब तक ये हो रहा है तब तक मैं अदरक वाली चाय बना के पी रही हूँ, क्योंकि आज थोड़ा ज़्यादा ही ठंडी है, इसीलिए मैं सोची क्यों ना मैं थोड़ा सा चाय पी लूँ।
हम्म
और साथ में ये जो नीचे वाला ब्रेड होता है ना, ये खाते नहीं है असल में। वैसे नाश्ता हो गया है,
हम्म ये डबल नाश्ता हो रहा है मतलब। ये खैर ब्लिंक कर ही रहा है, और अगर ग्रीन होगा तो आपके सामने ही होगा ये। मुझे नहीं लगता कि, मुझे भी वही लग रहा है क्योंकि इतना समय तो नहीं तो नहीं लेता, ब्लिंक किए ही जा रहा है।
हमको पता नहीं क्यों लग रहा है होगा नहीं।
थोड़ा सा और देखते हैं, अगर नहीं हुआ तब तो फिर उपाय नहीं है, फिर तो बुलाना ही पड़ जाएगा सर्विस प्रोवाइडर्स को। वैसे आज हम लोग लाइट्स भी लगाएंगे।
दिया भी धो के रख दी।
अच्छा दिया भी रख दियो ना, दिया भी धुल के रखा हुआ है, दिया को देंगे पूरा इस तरफ में। और मैं आप सभी से एक ही चीज़ अपील करना चाहूँगा कि प्लीज़ क्रैकर्स मत जलाइए, क्योंकि दिवाली का जो उत्सव है ना, ये उत्सव दीपों का है। दिए जलाइए, कैंडल्स जलाइए, ठीक है।
और वो जो आप रंग बिरंगे लाइट्स वगैरह जलाते हो वो भी आप जलाइए। ये पिछले साल बहुत ज़्यादा ये चीज़ में धूम मचा था कि क्या नहीं लाइट्स हम लोग नहीं जलाएंगे क्योंकि ये चाइनीज़ लाइट है, हम लोग चाइना के खिलाफ हैं, ये हैं वो हैं, दुनिया भर का चीज़। अरे ये सब ड्रामे में मत पड़िए, इस पछड़े में मत पड़िए। आपके पास लाइट वेट है, आप आराम से लाइट वेट जलाइए और अच्छे से डेकोरेट कीजिए, दिए भी जलाइए, कैंडल्स भी जलाइए, बस क्रैकर्स मत जलाइए, क्योंकि इससे जो इको फ्रेंडली क्रैकर्स भी है ना तो वो भी थोड़ा कम पॉल्यूट करते हैं, बट पॉल्यूट करेंगे ही करेंगे वो सब। अगर नहीं करेंगे तो आप एक चीज़ बताइए, जब भी आप उसको जलाते हो, इको फ्रेंडली क्रैकर्स की ही बात कर रहा हूँ, उसमें से धुआं एमिट होता है कि नहीं, या एकदम भी एमिट नहीं होता? ये संभव ही नहीं है। तो इसलिए क्रैकर्स मत जलाइए, इसलिए मत जलाइए ताकि ये अर्थ बचा हुआ रहे और हमारे जनरेशन बाय जनरेशन दिवाली मनाते रहें अच्छे से वो भी।
मैं एक क्रैकर डलाऊंगी।
ठीक है, ठीक है, अवश्य जलाना, अवश्य, एक ही जलाना।
पटाखा नहीं, चरखी होती।
अच्छा अच्छा, ठीक है, ठीक है। और ये तो देख लीजिए, ये अभी भी ऑन हुआ नहीं है, इसका मतलब है कि हमें मिस्त्री बुलाना ही पड़ेगा। तो चलिए भाई देखते हैं कि इसमें क्या ऑप्शन दे रहा है, उसी हिसाब से काम करना पड़ेगा। चलिए अब ज़रा क्लिक कर लेते हैं, रेज अ सर्विस रिक्वेस्ट। ठीक है, इसमें क्या आ रहा है ऑप्शन, ये पहले देखना पड़ेगा। ये है select appointment date and time. वाह, 12 नवंबर तक खाली ही नहीं है, 13 नवंबर से ही वो ये करने दे रहा है, 10 बजे से 11 बजे तक।
पर्सनली फोन पर्सनली फोन कर लीजिए, नंबर तो है। कीजिएगा।
पर्सनली फ़ोन कर लेंगे हम लोग तो फिर क्या होगा कि वो लोग आएगा, इसके बाद अपने हिसाब से चार्जेस भी लेता है, फिर आफ्टर सर्विस भी कुछ प्रोवाइड नहीं करेगा। और ये गलती आप बिल्कुल मत कीजिए, क्योंकि क्या है ना कि हम लोग थोड़े टाइम पहले टाटा स्काई अपना ठीक करवाए थे, तो जो लोग सर्विस प्रोवाइड करने के लिए आए ना, तो उन लोगों ने मुझे क्या बोला कि आपको जब कंपनी की तरफ से कॉल आए तो आप प्लीज़ उसको कैंसिल कर दीजिए, क्योंकि क्या है कि हमारे पॉकेट से लग जा रहा है पैसा और कंपनी को मैं क्यों दूं। तो मुझे लगा यार छोड़ो हटाओ, मुझे क्या लेना देना है, इतने पछड़े में मैं क्यों पढ़ने जाऊँ, तो मैं छोड़ दिया। हालांकि मुझे छोड़ना नहीं चाहिए था, ये बहुत बड़ी गलती थी मेरी कि मुझे जब कंपनी की तरफ से कॉल आया कि क्या आपके पास सर्विस प्रोवाइडर्स वाले आए हैं, तो मुझे मना नहीं करना चाहिए था। मैंने मना कर दिया, क्योंकि उन लोगों ने बोला कि हम लोग अपने तरफ से कैंसिल कर दिए हैं, आप भी बोल दीजिए कि हाँ ठीक हो गया है, अभी आ रहा है सारा चैनल, टाटा स्काई की बात कर रहा हूँ। तो फिर हुआ क्या कि मैंने मना कर दिया, मना कर दिया तो उन लोगों ने चार्जेस भी उतने लिए, अगले ही दिन से फिर चैनल आना बंद हो गया। अब मैं डर गया, तो फिर मैं टाटा स्काई वालों को फोन करके मैंने सारा चीज़ एक्सप्लेन किया कि ऐसा ऐसा चीज़ हुआ मेरे साथ। तो उन लोगों ने बोला कि नहीं, आपको मना नहीं करना चाहिए था उस टाइम पे, उसमें एक महीना फ्री सर्विस रहता है, अगर ठीक करके गए हैं और फिर एक महीने के अंदर कुछ फिर से प्रॉब्लम आ गया तो वो फ्री सर्विस रहेगा, मतलब वो दो सौ रुपया चार्ज भी नहीं देना पड़ेगा, उनका चार्जेस होता है विजिट चार्ज दो सौ रुपया। इसमें भी वैसा मुझे नहीं करना है, इसमें सीधा प्रोसीड करता हूँ। हम्म, क्या आ रहा है ऑप्शन देखते हैं। Request raised successfully, your S R number is इतना for your issue and engineer will reach out to you shortly regarding your issue. अच्छा ठीक है, सर्विस रिक्वेस्ट इतना, तेरह नवंबर, टाइम स्लॉट इतना, ठीक है, ठीक है भाई।
सबमिट फीडबैक, फीडबैक तो बाद में दूंगा। ट्रैक सर्विस, ये जियो फाइबर इंटैक अलार्म, अच्छा ये क्या है भाई, व्यू मोर में जाता हूँ। हम्म, अच्छा, your request for field visit has been acknowledged and a technician will be assigned shortly. चलिए ठीक है, मैंने अपने तरफ से ये काम कर लिया। हो सकता है कि दिवाली के चलते स्लॉट खाली ना हो, बट अब उपाय नहीं है।
मुझे video डालना है।
अरे video डालना है बट मैं क्या कर सकता हूँ, ये तो आ ही नहीं रहा है ना। और वो रिचार्ज कर करके अगर हम लोग video डालें तो बहुत ज़्यादा महंगा पड़ जाएगा।
एक
इसको लगाने का मतलब ही यही है कि कम कॉस्ट में प्रोडक्टिविटी ज़्यादा हो, है कि नहीं। और अभी अगर हम लोग रिचार्ज करने जाएंगे तो शायद सिक्सटी फाइव रुपीज़ का छः जी बी का रिचार्ज होगा, दो ही video में ख़त्म हो जाएगा। और वो भी अगर हाई क्वालिटी पे डालेंगे तो वो भी डलेगा नहीं, फिर एक ही video.
नहीं, खाली video तो नहीं, शॉर्ट्स भी तो है।
हाँ शॉर्ट्स भी है, और सारा का सारा शॉर्ट्स लगभग हंड्रेड एम बी का तो ज़रूर होता है, और जो लॉन्ग video है वो जीबी में रहता है, तो कैसे करके मैनेज होगा इतना। अब तो हमें वेट ही करना पड़ेगा, और आपको शायद ये video भी थोड़ा लेट में मिलेगा। अब इंतज़ार के अलावा हमारे पास और कोई चारा नहीं है। हालांकि इस video को अपलोड करने के रिगार्डिंग मेरे पास एक आइडिया आया है, और आइडिया बड़ा धांसू आया है। वो ये है ना कि ये रेलवे स्टेशन तो पास में ही है, और रेलवे स्टेशन में लगा है फ्री WiFi, तो अब फ्री WiFi का हम लोग भरपूर इस्तेमाल करेंगे। असल में क्या है ना कि मजबूरी ये है कि अगर मैं चाहूँ भी ना कि चलो ठीक है ये अभी बंद पड़ गया तो वो एड ऑन लेके फिर अपना video वगैरह अपलोड कर लेता हूँ, तो वो चीज़ संभव नहीं है, क्योंकि एक एक video ही लगभग लगभग मान के चलिए चार जी बी पाँच जी बी ऐसा ऐसा का हो जाता है। माने ऑन एन एवरेज तीन जी बी के आसपास रहता है, या कम से कम ढाई जी बी ऐसा रहता है videos. तो आप खुद सोचिए कि ढाई जीबी एक video का रिक्वायरमेंट है और हर दिन का हर दिन video upload होता है, तो मैं कितना एड ऑन लूंगा। क्या है ना कि हर तरीके का सिचुएशन से निपटना आना चाहिए, और कभी-कभी होता है ये है कि सिचुएशन उस वक्त के लिए निपटा नहीं जा पाता है हम लोगों से, तो उसके लिए हम लोग को वेट करना चाहिए। तो खैर अभी दिवाली का वक्त है, तो आप सभी को हैप्पी दिवाली दिल से। और दिवाली का भी videos आएगा, अपलोड होगा। ये WiFi काम करे नहीं करे, मैं जैसे भी करके videos upload करूंगा। इस video में बस इतना ही, बहुत ही जल्द मिलता हूं एक दूसरे वाले video में। तब तक के लिए आप देखते रहिए vlog birds, और अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को Subscribe करना बिल्कुल मत भूलिए। और इसी नाम से हमारा फेसबुक का भी पेज है, तो आप उसको भी लाइक कर सकते हैं। vlog birds के नाम से फेसबुक का पेज। बस आपको फेसबुक के सर्च बार पे टाइप करना है वी एल ओ जी, फिर space B I R D S, सारा स्मॉल में रहना चाहिए। हमारा पेज उसी में ही अपीयर होगा, आप उसमें देख लीजिएगा। और ऊपर में भी तो आजकल ऑप्शन आ जाता है पीपल, फिर फोटोज, ऐसा करके पेजेस, तो आप पेजेस के ही ऑप्शन में क्लिक करके रखिएगा तो आपको दिख जाएगा हमारा पेज। हम दोनों का ही फेस है प्रोफाइल पिक्चर में, तो आपको ढूंढने में परेशानी नहीं होगी।